नमस्कार, हेलो आदाब एंड वेलकम तो इन वीडियो गेम्स यूट्यूब चैनल और मैट नबर 46 हमारी O2 चैंपिन सिप के गेम प्ले में आपका स्वागत है भिट रही है हमारे चैंपिन सिप की हमारे लीग मैच की डॉप की दो टीम है न्यूजिलेंड जो की बहुत इसांदर फार्म में है साथ अफरिका ने खराब सुरूबात के बाद काफी हद तक वापसी कर लिया यहां पर और अभी के लिए टॉस का वक्त है यहां बॉलिंग का फैसला की है साथ अफरिकाने रंचेस के लिए जाएंगी एक बब फिर हम लो इन बाजी में राइट आफ स्पिनर एक बब फिर स्पिनर को चुना है अमने सुरुआत के लिए इंपोर्टन मैच ज की इंपोर्टन एम म FDP्ब आ एक खर दो बाँटन की यहां वरूर्टन है इंप्ते। well they won't find that one in a hurry that's an amazing six and he's gone for the doujera but is it enough oh what a deliver superb doujera by the sound of that off the willow that it's hit it's meatiest part a whale of an onside shot an impressive sprint by as the spinner steps in it's a non-stop offside assault slam brutal sky shot soars over the pitch and into the crowd what a shot catch him got him he's played right into the fielders hands that's the first wicket down in this innings he's the new man in he should stick to the team plan and just anchor the innings down just a complete lack of control from the bowler here resulting in a wide catch great catch a premature end to a promising start caught out well he's had no time to set he has to stick to his basics and not give away his wicket here he has to be lightning on this one if he's going to be safe that's a loose delivery from the bowler that's a clear no ball let's see what's in store for the bat exceptional bowling he goes for the doujeras trick the batsman up big miss to defend once again they get nada swept across with no mercy a very good effort between the wickets पर देखते हैं जब तक हो नहीं जाता तब तक इस समय ये सब कुछ पेपर पे हैं जब तक हम पेपर पर थाच जायगी ये सा तोचा नहीं था बल्ले बास फीडी कर देख डिए। अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं थोड़ा साइन को संभल के खेलना होगा और पोशिश करनी होगी कि अंध तक ये नाबाद रहें हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बढ़िया रानिंग बेट्वीन नंभी डाही संपूर्ण समर्पर जबरदस्त अपील बल्ले बास भी असमंजस में अमपायर ने कहा आप सुरक्षित है नौट आउट करार दिया दो-दो हाथ करने की मंचा से ये गेंद गई है स्टैंड के पार बहुत दूर छे रन कमाल का शॉट ये शॉट अगर मैंने लगाया होता तो मैं बहुत ही गौरवानवित होता स्टैंड में एक हेली पैड लगवाना पड़ेगा क्योंकि बल्ले बास ने तो हेली कॉप्टर निका दो छक्के लगा सार दुगना टाउन दग्राउंड सीधा शॉट लेकिन कहलाएगा स्टैंड लॉक इस खिलारी का अंगाज निराला शॉट बहुत ही आला इसे कहते है इनी का बोलर को अलविदा कहा है चौके के साथ आखरी होगी है शुरुआत और दश्चक दीरगा में बहुत सारा रोमाच केंद बाजी यूनिट की एक धमाक दाश रुआत गोल्ड हैंडिलिंग दबॉल आई मीन अपने आप से नाराज भी होंगे और निराज भी महदवबूल विकेट एक महदवबूल समय पर रिल्कुल साधारा रण बल्ले बाजी गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट इन्हें सिर्फ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है तिर्चे बल्ले से सीधा शॉट स्ट्रीट बहुत आसान सा कैच डीप में ऐसा लगता है फ्री होम दिलिवरी दे कर गए है कैच दूसरी गेम दूसरी सफलता गेंद बाज कर तीम ने कुछ प्लान किया और उस प्लान का हिस्सा है ये इसे कहते हैं संभल कर खेलना इन दो रंस के साथ संभाल रहे हैं अपनी टीम को ये आउट करार दिया है अमपायर ने अमपायरिंग डिसीजन से बल्ले बाज बिलकुल नाखुश बियारेस नापती हो रही है यहां बैक्समन की समापती हो चुकी है अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर जो गो बैक तो बेसिक्स बल्ले बाज ने खाया है चकमा लेकिन क्याट चमक गए है विकेट कीपर है यहां पर कीपर की बढ़िया कोशिश बोलस बोलस या तो आपको जीत मिलती है या आपको सीख मिलती है जीतने वाली टीम को बढ़ाई जरूर है लेकिन हारने वाली टीम यहां से पहुं मुल्य सीख लेगी और रागे की तरफ चलेगी केंद के साथ जादूवर कहते हैं इनको जिनके इशारों पे नाच रही थी गेन और साथ में बल्लेबास भी मनलवाश का वाल जिस तरह का क्लोज बना है उससे तो एक चीद लग रही है कि चार या छे रन कम कर गया न्यूजिलेंड अगर कि यह होते है एड तो साय जीत भी कि सकता था क्रेट जैका सेगंड ओवर को जिसने मैं फोड़ी चान डाली परत में जीता है अफ्रेक, आम नुकसान ये हुआ है, यहाइपे सबसे हिछाइब Nुकसान हुआ है किसको अगर आप देखो के सबसे आदा नुकसान हुआ है, अपे इंडिया और श्रीलंका हुआ है कोगी दोनों टीमें आप प्यार हमारे वीडियो उसे चानल को देते रहे हैं मिलते नेक्स्ट ट्राइम तब तक के लिए बाई बाई